दोस्तों, एक सबसे बड़ा सवाल जो अभी मार्केट में उठता हुआ नजर आ रहा है वो टेरा LUNA के प्राइस को लेकर है कि इसका प्राइस किस रेंज तक पहुंच सकता है, कहां से रिकवर कर सकता है, क्या कुछ ऐसी अपडेट्स निकल कर आ रही है, क्यों इसका प्राइस यहां पर इतना ज़्यादा डाउन में जा रहा है और क्या आपको इसे बाय करना चाहिए, किस रेंज पर आप इसे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। अगर हम टेरा LUNA की बात करें, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कॉइन था। कुछ समय पहले यहाँ पर हंड्रेड डॉलर के ऊपर इसने हिट किया था इस मंथ की अगर हम बात करें, लेकिन लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में ऑलमोस्ट यहाँ पर सेवेंटी सेवन परसेंट डाउन में आया। और किसी भी अगर हम फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन की बात करें, काफ़ी बड़ी बात होती है इतना ज़्यादा डाउन में जाना। उसका रीज़न आप देख सकते हैं, इनका जो स्टेबल कॉइन है उस पर जो अटैक देखने को मिला, यूएसटी की वैल्यू जो कल के दिन में भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाउन में गई थी, रिकवर करने की कोशिश की, ऑलमोस्ट यहाँ पर 68 सेंट तक पहुंच गया था, लेकिन इनके पास यहाँ पर एक बड़े अमाउंट में बीटीसी को रिजर्व करके रखा गया था ताकि ये अपनी स्टेबल करेंसी की जो वैल्यू है उसको यहाँ पर बराबर बना के रखे। मतलब अगर हम यूएसटी की बात करें, उसकी जो वैल्यू होती है अराउंड वन डॉलर होती है। कल के दिन में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, सेलिंग प्रेशर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बना, जिस वजह से इन्होंने यहाँ पर बीटीसी को सेल किया ताकि उस करेंसी को यहाँ पर वो स्टेबल कर सके। स्टेबल होता हुआ नजर भी आ रहा था कल के दिन में, अगर आप देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर 90 सेंट तक पहुंच गया था, लेकिन फिर से अगर आप देखें यहाँ पर जो प्राइस है यूएसटी का वो डाउन में जा रहा है, टेरा यूएसडीटी की वैल्यू फिर से डाउन में जा रही है और उसका इंपैक्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर टेरा LUNA के प्राइस पर पड़ रहा है, जो लगातार यहाँ पर नीचे की ओर आ रहा है। मतलब लगातार यहाँ पर जो सपोर्ट्स है उनको ब्रेक कर रहा है और 78% और 7.84 डॉलर पर अभी आ चुका है। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह उठता है कि क्या यहाँ से ये रिकवर कर सकता है। लास्ट सेवन डेज का आप चार्ट देखें, यहाँ पर इस वजह से काफ़ी सारे लोगों का जो भरोसा है वो भी उठता हुआ नजर आ रहा है स्टेबल कॉइन्स पे से, क्योंकि अगर हम देखें स्टेबल कॉइन्स का जो एल्गोरिदम होता है वो काफ़ी अलग कॉन्सेप्ट होता है। मतलब यहाँ पर उनकी जो वैल्यू होती है वो इक्वल होती है एक डॉलर, अगर डाउन में भी होता है तो 0.5% के आसपास डाउन में हो सकता है, लेकिन ज़्यादा डाउन में होना मतलब उनके एल्गोरिदम में यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ नजर आ रही है, जिस वजह से अगर आप देखें तो काफ़ी सारे लोगों का भरोसा यहाँ पर टेरा LUNA से हटता हुआ नजर आ रहा है और काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर इसे सेल भी किया हुआ है। अब बात आती है कि क्या ये यहाँ पर रिकवर कर सकता है। मार्केट के सेंटीमेंट की अगर हम बात करें, काफ़ी लोग अभी यहाँ पर टेरा LUNA को लेकर नेगेटिव हो रहे हैं और उसका एक रीज़न भी आप देख सकते हैं, इतनी ज़्यादा वैल्यू डाउन में होगी तो हर कोई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर अपने पोर्टफोलियो में टेरा LUNA को रखा हुआ था। मतलब काफ़ी सारे लोगों के पोर्टफोलियो में thirty to forty percent Terra Luna था, क्योंकि कुछ दिनों पहले इसने एक अच्छा प्रॉफिट दिया, काफ़ी सारे लोगों ने हाई प्राइस पर बाय किया होगा, ऑलमोस्ट यहाँ पर फोर्टी डॉलर फिफ्टी डॉलर के आसपास इसे बाय किया, लेकिन वहां से ऑलमोस्ट यहाँ पर ये लगातार नीचे आ रहा है। कल के दिन में लगभग ये थर्टी टू डॉलर के ऊपर था, अगर हम यहाँ पर ट्वेंटी फोर आवर्स की बात करें थर्टी सिक्स डॉलर के ऊपर था, लेकिन सेवन पॉइंट एट फोर डॉलर।
और यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये फाइव डॉलर को भी क्रॉस कर सकता है। कहाँ पर और किस रेंज पर आपको बाय करना है, तो बाय करने में तो अभी भी यहाँ पर रिस्क ही है, क्योंकि अगर हम इसकी रिकवरी की बात करें, रिकवरी इतनी आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि काफ़ी लोगों का भरोसा यहाँ पर इससे टूटता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर इसे लेकर अब नेगेटिव भी हो गए हैं, क्योंकि एक सबसे बड़ा रीजन है कि इनका जो स्टेबल कॉइन है वो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, आपने देखा होगा यूएस लॉ मेकर्स ने भी यहाँ पर इसे लेकर चिंता जताई है कि अगर इस प्रकार से यहाँ पर जो स्टेबल कॉइन है उनकी वैल्यू गिरेगी तो कहीं ना कहीं पूरे मार्केट पर एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। और इस वजह से अगर आप देखें, सिर्फ यहाँ पर यूएसटी की वैल्यू गिरने से लूना की वैल्यू नहीं गिर रही है, काफी सारे ऑल्ट कॉइन्स में भी यहाँ पर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर हम यहाँ पर रिकवरी की बात करें, रिकवरी इतनी आसान नहीं होगी, तो अगर आप यहाँ पर इसे एड करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप यहाँ पर अपनी रिस्क पर कर सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज अगर हम देखें यहाँ पर दस डॉलर पर भी हमने कुछ अमाउंट बाय किया, वहाँ से डाउन में आके ऑलमोस्ट सेवन टू एट आ गया। हमने पंद्रह डॉलर पर भी बाय किया, लेकिन वहां पर भी ये रुक नहीं रहा है, मतलब लगातार यहाँ पर इसके प्राइस में एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। वन ईयर की बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पर ये वन ईयर के लोवेस्ट प्राइस पर आता हुआ नजर आ रहा है, जो लगभग यहाँ पर चार से पाँच डॉलर था जो पहले था। एक काफ़ी बड़ा यहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिल रहा है लूना में, तो इसकी रिकवरी इतनी आसानी से तो नहीं होने वाली है। अगर आप इसे एड करना चाहते हैं तो रिस्क है, तो आप अपने रिस्क पर ही इसे एड कीजिए। अगर इस प्राइस रेंज पर बाय करना चाहते हैं वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सपोर्ट है वहां से अब बाउंस बैक करते हुए ये नजर नहीं आ रहा है। कहां तक ये जा सकता है ऐसा कहना अभी थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर भी फाइव टू सेवन डॉलर के बीच में यहाँ पर कुछ क्वांटिटी में अगर आप यहाँ पर चाहते हैं, अगर आपके पास लूना नहीं है और फंडामेंटली अगर आप भरोसा कर सकते हैं टेरा लूना पर, तो आप इसे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इसे हाई प्राइस पर ऐड किया हुआ है, जो अभी यहाँ पर वेट कर रहे होंगे। रिकवर होने में काफ़ी टाइम लग सकता है, क्योंकि इतनी जल्दी रिकवरी होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.